हे गाइस वल्कम बैक टो चानल आप यौल आ डूइंग आपसलूटली फाइन आज एक फंडमेंटल कंपेरिजन एक ऐसे सेक्टर का जिसने धूम मचा रखी है जी मैं बात कर रहा हूं पी एस यू बैंकिंग सेक्टर तो पी एस यू बैंकिंग सेक्टर की वीडियो यह फंड प्लिक सेक्टर बैंक का आज अनलिसिस में लेकर आया हूं वह है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बैंक ऑफ बरोडा पंजाब नैशनल बैंक कैनरा बैंक और यूनियन बैंक सबसे पहले हम देखते हैं कि वैल्यूएशन्स में इंडस्ट्री का पी ए स्टैंडर्ड है 10.64 का स् पंजाब नैशनल बैंक 14.97 कैनरा बैंक 4.65 और यूनियन बैंक 5.91 पंजाब नैशनल बैंक highly overvalued है और कैनरा बैंक fairly undervalued है अब बात करते हैं इंडस्ट्री का प्राइस टूबॉक वैल्यू जो 0.79 पर है अब इनके सामने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1.43 बैंक ऑफ बरोड पंजाब नैशनल बैंक 15.5 और यूनियन बैंक 16.5 तो यहां पर अगेन कैनरा बैंक undervalued है पैग रेशो के अगर मैं बात करता हूं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 0.10 बैंक ऑफ बरोडा 0.12 पंजाब नैशनल बैंक 0.84 कैनरा बैंक 0.13 और यूनियन बैंक यूनियन बैंक पर इंडिया पर यूनियन बैंक 0.20 तो पैग रेशियो पेंटर वैलुड है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया तो दोस्तो फाइनल स्कोर्स वैलुएशन के हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 8 बैंक ऑफ बरोडा 8 पंजाब नैशनल बैंक 7 तेन यूनियन बैंक 9 operators के में भात कर ग्रोथ है 50% और स्टॉक की ग्रोथ है 44% अच्छा नमबर है बट सेल्स थोड़ी सी कम ग्रोई हैं बैंक ऑफ बरोडा जिक्स परसेंट सेल्स ग्रोथ प्रोफिट ग्रोथ 153 परसेंट अंड स्टॉक का सीजी आर 60% तो बहुत धमाकेदार हैंकी तो बहुत कम है पंजाब 60% sales growth profit 98% or stock growth 47% profit growth अच्छी है बड़ स्टॉक ने अगें profit ठीक ठाक दिया है यूनियन बैंक की sales growth 25% profit growth 78% and stock का return 127% तो यहां sales दमागेदार है profit भी ठीक है और stock ने बहुत जबर्दस return दिया है तो sales और stock की growth में union bank जीतता है और profit की growth में bank of baroda अब 5 साल की sales profit और stock की growth की बात करते हैं state bank of india 9% sales growth profit 76 stock की growth 13% bank of baroda 15% sales growth profit 58% and stock की growth 5% पंजाब नेशनल बैंक 12% sales growth profit की growth 18% और stock की growth 8% negative 8% जो की बहुत खराब नंबर है कैनरा बैंक 16% sales growth profit growth 37 stock की growth 2% union bank 29% sales growth profit growth 68% और stock की growth 44% तो यहां union bank 3 years and 5 years parameter में profit और stock की growth में जबरदस्त है 3 years में bank of baroda का profit सबसे अच्छा है तो profit state bank of india का 5 years में बहुत अच्छा है तो इसके अगर मैं scores की बात करूँ तो state bank of india 8, bank of baroda 9, पंजाब national bank 7, canara bank 9 and union bank 10 दोस्तों अब बात करते हैं banking and operations की यह सबसे important है banking and operations सबसे पहले हम यहां देखेंगे kasa और net interest margin तो state bank of india का kasa है 42.67 का net interest margin है 2.93 का bank of baroda 39.24 कासा NIM 3.02 पंजाब national bank 41.92 net interest margin 2.48 canara bank 31.08 का kasa and 2.48 का net interest margin union bank 35.18 का kasa और 2.71 का net interest margin तो अगर इस parameter के score की बात करूँ तो state bank of india 10, bank of baroda 9, पंजाब national bank 8, canara bank 7 and union bank 8 दोस्तो return and other ratios के बात करते हैं state bank of india का debt to equity 13.9, bank of baroda 12.78, पंजाब national bank 13.22, canara bank 15.85, union bank 14.76 debt to equity banks और NBFC में ज़्यादा ही होता है तो tension वाली बात नहीं है बट bank of baroda का सबसे गाम है dividend yield 1.97, state bank of india, bank of baroda 2.87, पंजाब national bank 1.08, canara 3.65, union 3.4 तो सबसे अच्छा dividend canara दे रहा है ROE और ROCE पर बात करूँगा अगर तो state bank 16.8, bank of baroda 15.1, पंजाब national bank 3.34, canara 14.8 and union 5.02 ROE सबसे अच्छा state bank का है ROCE 5.21 state bank, bank of baroda 5.17, पंजाब national bank 4.11, canara 5.33, union 11.4 तो ROCE सबसे अच्छा है union bank का तो इस parameter के score पर बात करेंगे state bank 9, bank of baroda 10, PNB 8, canara and union 9 each last but not the least अब final scores की बारी आ चुकी है तो देखते हैं final scores क्या है state bank of india valuations में 8, profitability में 8, banking ops में 10, return and ratios में 9, 35 का total score मिलता है bank of baroda valuations में 8, sales profitability 9, banking 9, return and other ratios 36 का total score है PNB valuations में बहुत बेकार थे, 7, sales profitability भी कुई अच्छी नहीं थी तो 7 banking ops में 8, return and other ratios में 8, final score इनका होता है 30 का then canada bank valuations में 10, sales profitability 9, banking ops में 7, return and other ratios में 9, final score 35, union bank valuations में 9, sales profitability में 10, banking ops में 8, return and other ratios में 9, total score 36 का है bank of baroda और union bank के बीच में एक टाई है 36 पर, पर state bank of india और canada bank भी जादा पीछे नहीं है worst performing bank यहाँ पर निकल के आता है पंजाब national bank तो दोस्तों यह किसी भी तरीके से investment advice नहीं था यह एक educational purpose के लिए आपको मैंने वीडियो दिया है investment के लिए और भी बहुत सारे parameters देखे जाते हैं ऐसे कि fundamental aspect बहुत जादा देखना होता है technical aspect देखना होता है तो वो सब देख कर यह आप invest कीजिए और अपने investment advisor या financial planner से जरूर बात करिए तो guys अगर आप channel पर नहीं है तो do subscribe to the channel वीडियो अच्छी लगे तो like करिए friends and family members के साथ share करिए because एक बहुत छोटे से motto पर हम काम करते हैं stay together grow together and prosper together I'll meet you guys in some another video till then bye bye take care and Jai Hind